Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो, देखते हैं कि आपके पर्सन की फीलिंग्स और थॉट्स आज क्या हैं। सो, ये जो कार्ड्स हैं बहुत उनको मुश्किल होता है शफल करना। So let's find out. We have Page of Cups, Page of Swords, दो पेजेस हैं हमारे पास। सो मे बी आप दोनों इस वक्त एक दूसरे को स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, अगर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, या फिर पुराने मैसेजेस पढ़ रहे हैं एक दूसरे के, बार बार पिक्चर्स देख रहे हैं एक दूसरे की। The Lovers. Next is Six of Swords, Two of Swords and then Death. So यहाँ पर स्कॉर्पियो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जेमिनाई बहुत स्ट्रॉन्ग है। ये स्टार साइंस हैं, लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। सो ये इंसान क्या सोच रहे हैं? I really feel कि इंसान बहुत कंफ्यूज्ड है इस कनेक्शन पर दोबारा से वर्क करने के बारे में। वो इसलिए बिकॉज़ ऑब्वियसली आप लोग I think के साथ नहीं हैं, या फिर नो कांटेक्ट में हैं, या लेस कांटेक्ट में, कोई ऐसी सिचुएशन है आप लोगों के दरमियान, या वो अगर आप लोगों की सेपरेशन नहीं भी हुई भी है, I do feel कि इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं, but they really think a lot. आजकल वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि वो इस कनेक्शन को आगे लेकर जाना चाहते हैं या नहीं। हो सकता है कि आप दोनों में पहले आ, बहुत प्यार था, प्यार अब भी है, बट I feel के सोच वो ये रहे हैं कि क्या प्यार इनफ हो सकता है हम दोनों के चलने के लिए या नहीं, because वो आजकल बहुत ज़्यादा ये सोच रहे हैं कि लॉन्ग टर्म में हम चल पाएंगे या नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि पहले क्योंकि एक हनीमून फेज़ जब रिलेशनशिप का होता है तब इंसान प्रैक्टिकल चीज़ों के बारे में नहीं सोच रहा होता है, बट अब जाकर आप लोगों के रिलेशनशिप में जो आपके डिफरेंसेस थे वो सरफेस पर आना शुरू हो गए हैं। मतलब आपकी सोच उनकी सोच से काफ़ी डिफरेंट है, मे बी आप दोनों का ज़िंदगी जीने का तरीका, लाइफस्टाइल, अपब्रिंगिंग, सारी चीज़ें बहुत डिफरेंट हैं मे बी, और बहुत कम चीज़ें ऐसी होंगी कि जिनमें आपकी जो वैल्यूज़ हैं वो कॉमन हो या आपके जो थॉट्स हैं वो कॉमन हो, बहुत कम ऐसी चीज़ें हैं। तो बेसिकली डिफरेंसेस शायद आप लोगों के अब बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, पहले इतने नहीं थे, और छोटी-छोटी बातों पर डिफरेंसेस हो रहे हैं आप लोगों के, और फिर आप खामोश हो जाते हैं, फिर बात करने लग जाते हैं एक दूसरे से, फिर किसी बात पर डिफरेंस क्रिएट होता है, फिर आप खामोश हो जाते हैं। मतलब इस तरह कॉन्स्टेंटली एक साइकिल में हैं आप लोग।
और बहुत डिफरेंसेस सरफेस पर आ रहे हैं। तो इस वजह से शायद ये पर्सन आपके बहुत कंफ्यूज्ड हैं कि they are not really sure कि उन्होंने लॉन्ग टर्म अब चलना है या नहीं, या वो सीरियसली उनको इस कनेक्शन पर वर्क करना चाहिए अब और या नहीं। ये सारी फीलिंग आपकी भी हो सकती है क्योंकि आप भी शायद यही सोच रहे हों कि मैं इस कनेक्शन पर और ज़्यादा अपनी एनर्जी, अपना टाइम इन्वेस्ट करूं या मुझे अब नहीं करना चाहिए या मुझे एंड कर देना चाहिए इस कनेक्शन को, मुझे क्या करना चाहिए। सो बेसिकली अभी एंड हुआ नहीं है कनेक्शन आप लोगों का। इवन अगर सेपरेशन है भी तो एंड नहीं हुआ है। आप दोनों कंसिडर कर रहे हैं अपने फ़ैसलों को, आप दोनों सोच रहे हैं कि मुझे इस कनेक्शन पर दोबारा वर्क करना चाहिए या नहीं, इज़ इट वर्थ इट, ये क्वेश्चन कर रहे हैं आप अपने आप से कि और इन्वेस्ट करूं या ना करूं, क्या लगता है ज़ाया तो नहीं हो जाएगा मेरा वक्त, मेरी इन्वेस्टमेंट, क्योंकि डिफरेंसेस हमारे बहुत आना शुरू हो गए हैं, हम दोनों बहुत डिफरेंट हैं, उसकी सोच मुझसे बहुत डिफरेंट है। सो ये इंसान आपसे प्यार करते हैं आई डू फील, बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पर शायद आप दोनों एक दूसरे के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए I feel it's a very new connection, कुछ लोगों को मे बी एक साल हुआ है, कुछ लोगों को छः महीने हुए हैं या कुछ वीक्स हुए हैं अभी ये कनेक्शन बने, और अभी से आप लोगों के डिफरेंसेस और लड़ाइयाँ शायद शुरू हो चुकी हैं और इस वजह से भी आप ये क्वेश्चन कर रहे हो कि मैं आगे चलूँ इस कनेक्शन में या नहीं। मे बी आपको थोड़ी सी वाइब ये भी आ रही है कि it will take a lot of work and बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत मेजर मेजर चेंजेस ज़िंदगी में लाना पड़ेंगे इस कनेक्शन को uh, चलाने के लिए, और शायद आपके पर्सन भी इस वजह से कंफ्यूज हैं because it will take a lot of work in order to make it work और हैपन इस कनेक्शन के लिए। इसलिए भी थोड़ा सा मे बी आपके पर्सन थोड़ा हेजिटेंट हैं या वो सोच रहे हैं या कंफ्यूज्ड वो इस वजह से हैं कि it will take a lot of work, क्या मैं रेडी हूँ इस सारे हार्ड वर्क के लिए, वो अपने आप से पूछ रहे हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.